Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, हम अपने चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं HP PGT Hindi के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो इस वीडियो से पहले भी हमने इसके बहुत से पार्ट्स को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्होंने विजिट नहीं करा है तो अभी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप बाकी के पार्ट्स को भी देख सकते हो। बाकी देखिए, अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उनके साथ भी जुड़ सकते हो, लिंक उनके भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। बाकी देखिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज को लेक्चर को। तो देखिए, लेक्चर को शुरू करने से पहले आपको बता देता हूँ, हमारी टीम के द्वारा जो न्यू बैच बिठाया जा रहा है, ठीक है, जो भी कैंडिडेट जुड़ना चाहता है हमारे साथ, जो हमारा HP PGT Hindi का बैच है तेईस चौबीस का, तो उसमें जुड़ने के लिए आपके पास समय है दिसंबर तक। दिसंबर तक आप जुड़ोगे तो आपको ये जो प्राइस इतना रहेगा। अगर आप इसके पश्चात जुड़ते हो दिसंबर के पश्चात तो प्राइस इंक्रीज हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए, आपको जो मेन पढ़ाया जाएगा तो वो पढ़ाया जाएगा सेकंड पेपर का, ठीक है, पूरा सब्जेक्ट हिंदी साहित्य का सेकंड पेपर पढ़ाया जाएगा, परंतु जो फर्स्ट पेपर है इसका हिंदी ग्रामर भी आपको करवाया जाएगा, ठीक है। तो सेकंड पेपर में आपके सौ क्वेश्चन होंगे और फर्स्ट पेपर में जो हिंदी के हैं दस क्वेश्चन होंगे। तो टोटल कितने होंगे, एक सौ दस क्वेश्चन की तैयारी हम आपको करवाएंगे अपने इस चैनल में, ठीक है। बाकी देखिए, यहाँ पर आपको मेन चीज़ें दी जाएगी, रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर है, क्लास पीडीएफ मिल जाएगी, रिकॉर्डेड क्लासेस के मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं और हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण पीडीएफ नोट्स भी आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। तो अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमें यहाँ पर व्हाट्सएप कर सकते हो, जो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को। तो पहला प्रश्न देखिएगा, पूछा गया है, कुवलय माला कथा के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर आपके समक्ष चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें जो सही होगा उसका आपने चयन करना है। तो जो कुवलय माला कथा है इसके रचनाकार कौन होंगे? तो ये होंगे आपके उद्यतन सूरी। तो जैसे ही मैं प्रश्न पढ़ता हूँ उससे पहले आप इसको सॉल्व कर सकते हो, या कमेंट में उत्तर दीजिएगा, या फिर आप कोई पेज साथ में रखकर उसमें उत्तर लगा सकते हो। बाकी देखिए, जो रजिस्टर आपने Exam Vivechna के नाम से रखा है उसमें अपने नोट्स या फिर जो पी बाई क्यू होते हैं ये, इनको आप नोट करते रहिएगा, क्योंकि भविष्य में रिवीजन हेतु काफ़ी महत्वपूर्ण ये होंगे। बाकी बाकी ये विकल्प भी देख लेते हैं। तो जो कुवलय माला कथा है ये तो उद्यतन सूरी की होगी। जो प्रबंध चिंतामणि है ये किसकी रचना होगी? प्रबंध चिंतामणि हो जाएगी आपकी जैनाचार्य मेरुतुंग की। इसके पश्चात अगर ये प्रश्न पूछा जाएगा कि दामोदर शर्मा की रचना कौन सी है तो ये होगी उक्ति व्यक्ति प्रकरण। और जो हेमचंद्र की रचना पूछी जाएगी तो ये हो जाएगी आपकी कुमारपाल चरित, ये ध्यान रखिएगा आप।
अगला प्रश्न है दो, सबरस के रचनाकार कौन है? तो जो रचना है सबरस, इसके रचनाकार का नाम बताना है। तो ये कौन होंगे? मुल्ला बजही, ये इसके रचनाकार होंगे। सबरस का समय पूछा जाएगा 1635 ईस्वी इसका समय होगा। फिर देखिए ये दक्षिणी गद्य के प्रसिद्ध कवि रहे हैं मुल्ला बजही। कौन? जो मुल्ला बजही हैं ये दक्षिणी गद्य के या फिर दक्षिणी हिंदी के प्रमुख रचनाकार रहे हैं। और जो सबरस है इसे उर्दू साहित्य की प्रथम रचना भी माना जाता है। सबरस को उर्दू साहित्य की प्रथम रचना। जो एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बता रहा इन्हें नोट करते रहिएगा। फिर अगला प्रश्न देखिए, हठयोग का प्रभाव निम्नलिखित कवियों में से किस पर पड़ा? तो जो हठयोग का प्रभाव निम्नलिखित कवियों में से किस पर पड़ा ये बताइएगा। चार विकल्प आपके समक्ष दिए गए हैं। तो जो गोरखनाथ है इन पर हठयोग का प्रभाव पड़ा था, ये ध्यान रखना है आपने। फिर देखिए जो प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो हठयोग है ये इसके प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? तो ये माने जाते हैं गोरखनाथ। जो गोरखनाथ है ये नाथपंथ से संबंधित माने जाते हैं। किससे? नाथपंथ से। और जो नाथपंथ है ये बौद्धों की वज्रयान शाखा से निकला हुआ है। किससे? बौद्धों की वज्रयान शाखा से, बौद्धों की वज्रयान शाखा से ये निकला हुआ है। फिर देखिए जो बौद्ध सिद्ध थे, ये जो सिद्ध ये भी आपके वज्रयान से ही निकले हुए माने जाते हैं, ये भी ध्यान रखना है। फिर यहाँ पर ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है कि जो हठयोग में ही गोरखनाथ के द्वारा षट चक्र वाला योग मार्ग भी चलाया गया था, ये भी ध्यान योग्य रखना है आपने। और जो गोरखनाथ ने नाथ संप्रदाय का ज़्यादा प्रचार प्रसार किया था तो ये राजपूताना और पंजाब में किया था। जो आचार्य रामचंद्र के आचार्य रामचंद्र शुक्ल के लेक्चर है वहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ बताई थी कि जो गोरखनाथ के द्वारा अपने संप्रदाय का प्रचार प्रसार कहाँ गया था, किया गया था, ये राजपूताना और पंजाब में किया गया था। फिर अगला प्रश्न है, तुलसीदास की किस रचना में संत महंतों के लक्षण वर्णित हैं? <clears throat> तो सही जो विकल्प हो जाएगा वैराग्य संदीपनी। जो वैराग्य संदीपनी ये तुलसीदास जी की रचना है और इसका जो विषय है इसमें संत महंतों के लक्षण वर्णित हैं। फिर देखिए रामाज्ञ प्रश्न, ये किसकी रचना है? तुलसीदास की ही है। विषय क्या है? ज्योतिष संबंधित इसमें विषय वस्तु दी गई है। फिर जो पार्वती मंगल है इसमें जो तुलसीदास की ही रचना है, इसमें पार्वती और शिव विवाह का वर्णन किया गया है।
अगली जो रचना है जानकी मंगल, यह भी तुलसीदास की ही रचना है। इसमें जानकी एवं राम जी के विवाह का वर्णन है, ठीक है, ये विषय ध्यान रखिएगा आप। अगर प्रश्न बनेगा कि जो वैराग्य संदीपनी है इसका समय क्या माना जाता है, पंद्रह सौ उनसठ से लेकर पंद्रह सौ साठ ईस्वी के आसपास। फिर रामाज्ञ प्रश्न है, इसका समय क्या है, ये भी पंद्रह सौ उनसठ से साठ के बीच का है। फिर जो दूसरी रचना है पार्वती मंगल, इसका समय पंद्रह सौ छियासी ईस्वी माना जाता है। और जानकी मंगल है, इसका समय क्या है, पंद्रह सौ बहत्तर से लेकर पंद्रह सौ तिहत्तर तक। ये समय इसलिए बता रहा हूँ, कई बार जो तुलसीदास जी की रचनाओं को क्रम में रखने की बात की जाती है, इसलिए महत्वपूर्ण होगा। जो आज का लेक्चर है काफ़ी लंबा होने वाला है, प्रश्न तो कम है परंतु तथ्य यहाँ पर आपको काफ़ी बताऊंगा ताकि आप इन्हें नोट कर सकें। प्रश्न पाँच, दृष्टिकूट पदों की रचना किस कवि ने की? तो जो दृष्टिकूट पदों की रचना की गई थी ये किसके द्वारा की गई थी? तो ये आपके सूरदास जी के द्वारा की गई थी। जो सूरदास है काफ़ी महत्वपूर्ण माने जाते हैं वात्सल्य रस के वर्णन हेतु। भगवान श्री कृष्ण का वर्णन इन्होंने वात्सल्य रूप में किया था, ये ध्यान रखना है। देखिएगा जो साहित्य लहरी है, साहित्य लहरी, साहित्य लहरी यह भी सूरदास की ही रचना है। सूरसागर, सूर सरावली, ये तीन रचनाएं सूरदास की मानी जाती हैं। फिर जो दृष्टिकूट पद हैं ये मिलते हैं आपको साहित्य लहरी में। और जो अगर साहित्य लहरी की बात की जाए ये पंद्रह सौ पचास ईस्वी की रचना मानी जाती है, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ, प्रश्न संख्या छः, यही रूप शक्ति और शिव, यही रूप त्रिभुवन कर जीव, काव्य पंक्ति किस कवि की है? ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये पंक्ति हो जाएगी मलिक मोहम्मद जायसी की। कई बार ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि जायसी का पूरा नाम क्या था, तो मलिक मोहम्मद जायसी जायसी का पूरा नाम था। ये तो पंक्ति यहाँ से याद रखिएगा, जायसी की होगी ये। फिर कई बार ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि रुकमणी पुनि वैसे ही मरी गई कुलवंत सत सो भई, तो ये किसकी रचना हो, पंक्ति होगी? कुतुबन की ये पंक्ति होगी। किसकी? कुतुबन की। इसके पश्चात अगले प्रश्न को देखिएगा, प्रश्न संख्या सात। तो इसमें क्या पूछा गया है? जसोदा कहा कहूँ हाँ बात, तुम्हारे सूत के कर्तव्य मुँह पे कहे कहे नहीं जात। ये कवि किस कवि के द्वारा वर्णित पंक्तियां हैं?
तो ये पंक्तियाँ किसके द्वारा कही गई थी? चतुर्भुज दास के द्वारा ये पंक्तियाँ कही गई हैं, ध्यान रखना है। इसी के साथ देखिए, जो चतुर्भुज दास हैं ये अष्टछाप के सखों के अंतर्गत आता है या फिर अष्टछाप के कवियों के अंतर्गत आता है। जो चतुर्भुज दास है इनके पिता कौन माने जाते हैं? कुंभन दास। पूछा जाता है कई बार कि अष्टछाप में वो कौन से दो कवि हैं जिनमें पुता, पिता और पुत्र का संबंध है, तो ये कुंभन दास और चतुर्भुज दास हैं। फिर अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि जो चतुर्भुज दास है ये किसके शिष्य माने जाते हैं, तो ये माने जाते हैं गोसाई विठ्ठलनाथ के शिष्य। और जो अपने कुंभन दास है ये किसके शिष्य माने जाते हैं, तो ये माने जाते हैं आपके बल्लभाचार्य के शिष्य। फिर जो कई बार ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि जो चतुर्भुज दास है इनका समय कब का माना जाता है? 1530 ईस्वी से लेकर 1585 तक इनका समय है। 1530 में इनका जन्म है, यह याद रखना है आपने चतुर्भुज दास का। और इनकी जो रचनाएं दो काफ़ी प्रचलित हैं, द्वादश यश, क्या है द्वादश यश और हितुजू को मंगल। हितुजू को मंगल ये काफ़ी प्रचलित रचना मानी जाती है। फिर अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी रिपीटेड प्रश्न माना जाता है, काफ़ी बार परीक्षा में पूछा जाता है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? फोर्ट विलियम कॉलेज, तो चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें जो सही होगा तो वो होगा सन 1800 ईस्वी में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई थी। ये भी प्रश्न बन सकता है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो लॉर्ड वेलेजली के द्वारा फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई थी। ये भी प्रश्न बन सकता है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ पर की गई थी, तो कलकत्ता में की गई थी। फिर देखिएगा जो फोर्ट विलियम कॉलेज है इसमें हिंदुस्तानी भाषा का प्रथम प्रोफेसर किसे बनाया गया था? जॉन गिलक्राइस्ट को, ये भी ध्यान रखिएगा। फिर इसी कॉलेज में लल्लू लाल और सदल मिश्र की भी नियुक्ति की गई थी। लल्लू जी लाल और सदल मिश्र, ये भी ध्यान रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। फिर अगला प्रश्न है नौ, सुख सागर के रचनाकार हैं, तो बताना है जो रचना है सुख सागर इसके रचनाकार कौन होंगे। तो जो सही विकल्प होगा यहाँ पर, तो नौवें का सही होगा मुंशी सदा सुखलाल नियाज। यहाँ पर यह भी आपने ध्यान रखना है कि प्रश्न पूछा जाता है कि मुंशी सदासुख लाल को किस उपाधि से जाना जाता है, तो नियाज उपाधि से इन्हें जाना जाता है। जो अपनी जो रचना है सुख सागर, ये मुंशी सदासुख लाल नियाज की रचना होगी। और जो ये रचना है यह विष्णु पुराण या फिर भागवत का पद्यानुवाद है। कैसा? भागवत का पद्यानुवाद है। सुरासुर निर्णय इनका निबंध है। किसका? सुख, जो अपने ये सदा सुखलाल है इनका निबंध है सुरासुर निर्णय। इसे प्रथम निबंध भी माना जाता है कई विद्वानों के द्वारा। फिर आगे देखिए, डॉक्टर नगेंद्र ने इनका नाम मुंशी सदासुख लाल निसार माना था। क्या? निसार।
किसने? डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा नियाज नहीं, निसार माना गया। तथा सुख सागर इनका उपनाम बताया था। किसने? डॉक्टर नगेंद्र ने। इनकी काफ़ी प्रचलित पंक्ति पूछी जाती है कई बार कि रस्मों रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया, ये किसने कहा? तो ये भी सदा सुखलाल के द्वारा ही कहा गया था कि रस्मों रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया। तो देखिएगा, एक प्रश्न से आपको कम से कम पाँच छः छः तथ्य दे रहा हूँ, ये आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे, तो ध्यान से आप इनको नोट करते रहिएगा। फिर अगला प्रश्न है दस, इसमें क्या पूछा गया है? मुकुल नामक कविता संग्रह किस रचनाकार का है? तो जो मुकुल नामक कविता संग्रह है इसके रचनाकार होंगी सुभद्रा कुमारी चौहान। ध्यान देखिए, ध्यान से देखिएगा, जो त्रिधारा है, मुकुल है, ये दोनों ही रचनाएं मानी जाती हैं सुभद्रा कुमारी चौहान की। अगर बात करें यहाँ पर त्रिधारा, समय इसका 1931 हो जाता है और जो मुकुल है इसका समय कब होगा? 1934। फिर देखिएगा झांसी की रानी, इनकी काफ़ी प्रसिद्ध कृति मानी जाती है। झांसी की रानी, ध्यान रखना है, पूछा जाता है कि झांसी की रानी किसकी रचना है? सुभद्रा कुमारी चौहान की है। और जो सुभद्रा कुमारी चौहान है ये राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा की प्रमुख कवयित्री है, प्रमुख कवयित्री हैं। कई बार ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि कवयित्री कैसे लिखा जाता है, तो ये आप सब विकल्प कमेंट करके बताइए, बता देना कि कवयित्री कैसे लिखते हैं, हिंदी में लिखना है, ठीक है। अगला प्रश्न ग्यारह, यह अभिनव मानव प्रजा सृष्टि द्वैता में लगी निरंतर ही वर्णों की करती रहे वृष्टि, ये काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? तो जो ये काव्य पंक्ति हैं ये होंगी अपने जयशंकर प्रसाद जी की, जयशंकर प्रसाद। फिर देखिए यहाँ पर जयशंकर प्रसाद का नाम, जयशंकर प्रसाद जी का नाम आता है, तो ये कामायनी जो महाकाव्य है इन्हीं के द्वारा लिखा गया है। ये प्रमुख नाटककार के तौर पर भी जाने जाते हैं, उपन्यास भी इनके द्वारा लिखे गए हैं। नाटककार की अगर बात करें तो ग्यारह का सही विकल्प हो जाएगा जयशंकर प्रसाद की ये पंक्तियां हैं। बाकी देखिए ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ये इनके प्रसिद्ध नाटक माने गए हैं। और उपन्यास की बात की जाए तो कंकाल तितली इनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं। कामायनी इनका प्रसिद्ध काव्य संग्रह है, ये भी ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर रुख करिए, प्रश्न संख्या बारह, इसमें क्या पूछा गया है? बेकसी का मजार, क्या है बेकसी का मजार की जो उपन्यास है इसके लेखक कौन होंगे? तो जो सही विकल्प होगा प्रताप नारायण श्रीवास्तव इस उपन्यासकार के उपन्यासकार होंगे। बाकी यहाँ पर और भी आपको तथ्य बता देता हूँ। जो बेकसी का मज़ार है इसका समय पूछा जाएगा तो ये क्या होगा?
तो इसका जो प्रकाशन वर्ष माना जाता है उन्नीस सौ सत्तावन का। इनके और भी उपन्यास हैं, जैसे कि विदा उन्नीस सौ सत्ताईस, विजय उन्नीस सौ सैंतीस, विकास उन्नीस सौ अठतीस। फिर देखिएगा जो अमृतलाल नागर हैं, इनका प्रसिद्ध उपन्यास कौन सा है? मानस का हंस उन्नीस सौ बहत्तर, खंजन नयन उन्नीस सौ इक्यासी। इसी तरह से जो विष्णु प्रभाकर हैं, इनका प्रसिद्ध उपन्यास माना जाता है अर्धनारीश्वर उन्नीस सौ बानवे। और जो चतुरसेन शास्त्री हैं, इनका जो प्रसिद्ध उपन्यास है वैशाली की नगरवधु उन्नीस सौ उनचास। ये तथ्य भी आपने नोट करने हैं। अगला प्रश्न देखिएगा तेरह, नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास के लेखक हैं। तो कौन होंगे इस उपन्यास, उपन्यासकार के लेखक? तो सही जो विकल्प होगा यहाँ पर बालकृष्ण भट्ट। जो बालकृष्ण भट्ट हैं, इनके द्वारा और भी उपन्यास लिखे गए हैं। जो पहला है नूतन ब्रह्मचारी, इसका समय होगा उन्नीस सौ छियासी। उन्नीस सौ छियासी नहीं, अठारह सौ छियासी, याद रखिएगा अठारह सौ छियासी इसका समय है। रहस्य कथा और सौ अजान एक सुजान, ये भी काफ़ी पूछा जाता है। फिर जो जो रहस्य कथा है, ये इनका अपूर्ण उपन्यास माना जाता है, ध्यान रखना है। जो नूतन ब्रह्मचारी है, इसमें ब्रह्मचारी विनायक के सरल, किसके? ब्रह्मचारी विनायक, ये पात्र पूछा जाता है, विनायक किस उपन्यास का पात्र है? तो ये नूतन ब्रह्मचारी का पात्र है विनायक। नूतन ब्रह्मचारी में ब्रह्मचारी विनायक के सरल व्यवहार के प्रभाव से डाकुओं के हृदय परिवर्तन को दिखाया गया है। यह विद्यार्थियों के चारित्रिक शिक्षा देने हेतु लिखा गया नाटक था। नाटक नहीं, उपन्यास काफ़ी महत्वपूर्ण है, पूछा जाएगा तो। जो अपने ये बालकृष्ण भट्ट हैं, ये आपके भारतेंदु युग के रचनाकार माने जाते हैं। इसी के साथ देखिएगा राधा कृष्ण दास है, इनका प्रसिद्ध उपन्यास है निस्सहाय हिंदू 1890, ठाकुर जगमोहन सिंह का हो जाएगा श्यामा स्वप्न अठारह सौ अट्ठासी। फिर जो लज्जाराम मेहता का होगा धूर्त रसिकलाल, समय इसका अठारह सौ नवासी होगा। और स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी लज्जाराम मेहता का है। आदर्श हिंदू ये भी लज्जाराम मेहता का है, ये भी ध्यान रखना है आपने। अगला प्रश्न आ गया यहाँ पर चौदह, इसमें क्या पूछा गया है? कालीचरण किस उपन्यास का पात्र है? तो जो कालीचरण है इसका उत्तर बताना है आपने। तो सही विकल्प हो गया मैला आंचल। जो मैला आंचल है इसका प्रमुख पात्र होगा कालीचरण। वैसे तो और भी इसके प्रमुख पात्र हैं, परंतु जो प्रश्न के हिसाब से बात कर रहा हूँ, कालीचरण का सही विकल्प होगा सी, मैला आंचल। प्रश्न बन सकता है कि जो मैला आंचल है ये किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है, तो ये प्रथम आंचलिक उपन्यास है। अगर ये प्रश्न बने कि समय क्या है इसका, तो ये उन्नीस सौ चौवन समय होगा, उन्नीस सौ चौवन, चौवन। और किसके द्वारा लिखा गया है? फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा लिखा गया है। ये भी प्रश्न बन सकता है कि जो मैला आंचल है, इसके अन्य पात्र कौन कौन से हैं? कालीचरण तो एक हो गया, बावन दास, विश्वनाथ प्रसाद, ये अन्य पात्र होंगे इसके। इसी के साथ देखिए यहाँ पर दूसरे जो उपन्यास है, जैसा कि झूठा सच पूछा जाएगा, झूठा सच किसका है? यशपाल जी का। किसका? यशपाल जी का होगा। समय क्या है? ये दो मुख्यतः दो भागों में बंटा है। एक भाग इसका उन्नीस सौ अट्ठावन में आया था, दूसरा 1960 में। फिर देखिएगा यहाँ पर एक प्रश्न ये भी बन सकता है कि जो गोदान किसकी रचना है, तो ये मुंशी प्रेमचंद्र की होगी। किसकी? मुंशी प्रेमचंद्र की। समय क्या होगा? समय होगा इसका 1936। फिर देखिए ये भी प्रश्न बन सकता है कि परती परिकथा ये किसका उपन्यास होगा, तो भी ये जो है रेणु का ही उपन्यास है, फणीश्वर नाथ रेणु का ही उपन्यास होगा ये भी। <clears throat> अगले प्रश्न को देखते हैं अब। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो मित्रों लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा। प्रश्न है पंद्रह, इनमें से कौन सी महिला कथाकार हिंदी की नहीं है? तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। इनमें से एक ऐसी महिला है जो हिंदी कथाकार के तौर पर नहीं जानी जाती है, उनका नाम बताना है। तो ये कौन होगी? महाश्वेता देवी। जो महाश्वेता देवी हैं ये आपके हिंदी कथाकार के तौर पर नहीं जानी जाती हैं, तो ये होंगी बांग्ला की, बांग्ला। बाकी कृष्णा सोबती, राजी सेठ, मधु कांकरिया, ये सारी ही हिंदी में लिखने वाली महिला कथाकार होंगी। जो अपनी ये महाश्वेता देवी हैं, इनके द्वारा बांग्ला में जंगल के दावेदार, अग्निगर्भ इत्यादि प्रमुख रचनाएं लिखी गई हैं। पूछी जा सकती हैं कि जंगल के दावेदार और अग्निगर्भ किसकी रचना है, तो ये महाश्वेता देवी की होंगी। अगला प्रश्न है सोलह, इसमें पूछा गया है कमलेश्वर द्वारा रचित कहानी नहीं है, तो कौन सी ऐसी कहानी है जो कमलेश्वर जी के द्वारा नहीं रची गई है? तो सही विकल्प होगा एक और जिंदगी। अगर एक और जिंदगी कमलेश्वर के द्वारा नहीं लिखी गई है तो किसके द्वारा लिखी गई है ये कहानी? तो ये आपकी लिखी गई है मोहन राकेश के द्वारा। ठीक है, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको कुछ एक कहानी और बता देता हूँ, जैसे कि एक और जिंदगी मोहन राकेश की है, इंसान के खंडहर, नए बादल, जनावर और जानवर, एक और जिंदगी, फौलाद का आकाश, ये सारी मोहन राकेश की कहानियाँ होंगी, कहानी संग्रह। बात की जाए कमलेश्वर की कौन कौन से कहानी संग्रह हैं? राजा निर्वंशिया उन्नीस सौ सत्तावन, कस्बे का आदमी, खोई हुई दिशाएं, मांस का दरिया, बयान, आज़ादी मुबारक, ये कमलेश्वर के प्रमुख कहानी संग्रह होंगे। फिर यहाँ से ये भी प्रश्न बन सकता है कि कमलेश्वर किस आंदोलन से जुड़े हुए थे, तो ये समानांतर कहानी आंदोलन जो उन्नीस सौ बहत्तर में चला था, समानांतर समानांतर कहानी आंदोलन इससे जुड़े थे। समय इसका उन्नीस सौ बहत्तर होगा। अगला प्रश्न देखिएगा, इनमें से कौन सी कृति वृंदावन लाल वर्मा की है? तो सत्रह का सही विकल्प बताइएगा। तो जो वृंदावन लाल वर्मा की रचना होगी तो ये होगी आपकी भुवन विक्रम। कौन सी? भुवन विक्रम। समय अगर पूछा जाएगा भुवन विक्रम का क्या होगा? उन्नीस सौ सत्तावन इसका समय हो जाएगा। बाकी मुंशी प्रेमचंद्र का गोदान हो जाएगा, भगवती चरण वर्मा का चित्रलेखा हो जाएगा, मनु भंडारी का यही सच है। अगला प्रश्न है अठारह, इनमें जीवनी परक उपन्यास नहीं है, तो कौन सा यहाँ पर जीवनी परक उपन्यास नहीं होगा? खंजन नयन, मानस का हंस, पहला गिरमिटिया, ये तीनों तो जीवनी परक उपन्यास हैं, परंतु जो भूले बिसरे चित्र है ये जीवनी परक उपन्यास नहीं होगा। तो किसका उपन्यास है ये, के कैसा है देखिएगा। पहले तो ध्यान रखना है ये भगवती चरण वर्मा का उपन्यास होगा। समय इसका उन्नीस सौ उनसठ होगा। और दूसरा जो महत्वपूर्ण है कि इसमें जो विषय है मध्य वर्गीय परिवार की चार पीढ़ियों का चित्रण इसमें किया गया है, ये ध्यान रखना है। खंजन नयन, खंजन नयन और आपका मानस का हंस, ये किसकी रचना होगी? तो ये हो जाएंगी आपकी दोनों अमृतलाल नागर की। जो खंजन नयन है इसका समय उन्नीस सौ इक्यासी है और जो दूसरी रचना है आपकी मानस का हंस, इसका उन्नीस सौ बहत्तर होगा। जो मानस का हंस है ये होगा आपका तुलसीदास जी पर आधारित, जो खंजन नयन है ये सूरदास पर आधारित होगा। फिर जो प्रश्न बनता है पहला गिरमिटिया, ये किसका उपन्यास है? तो ये गिरिजा गिरिराज किशोर का, गिरिराज किशोर का ये उपन्यास होगा। क्या समय होगा इसका? 1999। किसकी जीवन पर आधारित ये उपन्यास उपन्यास है? तो महात्मा गांधी जी के जीवन पर आधारित ये उपन्यास होगा। तो ये भी तथ्य ध्यान रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर 19, कौन सा उपन्यास अधूरा नहीं है? बड़ा ही अच्छा प्रश्न है ये। तो देखिए, जो काफ़ी सारे ऐसे उपन्यास हैं जो उपन्यासकार के द्वारा पूरे नहीं किए गए थे, परंतु बाद में उनको अन्य उनके सहयोगी हो गए, उनके पुत्र हो गए, उनके द्वारा पूरा किया गया था, परंतु अधूरा कौन सा छोड़ा नहीं गया था, ये बात यहाँ पर की जा रही है। तो सही होगा रत्ना की बात। जो रत्ना की बात है ये एक बार में ही पूरा कर दिया गया था, परंतु जो ईरावती हो गया जयशंकर प्रसाद का, मंगलसूत्र हो गया अपने मुंशी प्रेमचंद्र का, चोटी की पकड़ होगी निराला का, ये तीनों ही अधूरे छोड़े गए थे, किसी तरह बाद में इनको पूरा किया गया था।
अगला प्रश्न है बीस, इनमें से संकलन त्रय में किसकी गणना नहीं होती? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, संकलन त्रय में किसकी गणना नहीं होती है? तो जो सही विकल्प होगा समय संकलन त्रय में आता है, स्थान भी आता है, कार्य भी आता है, समय स्थान कार्य, परंतु जो प्रभाव है ये संकलन त्रय में नहीं आता है, ये ध्यान रखना है आपने। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर इक्कीस, क्या पूछा गया है? अंगद का पांव के लेखक कौन हैं? अंगद का पांव ये रचना किसकी है ये बताना है। तो जो ये रचना हो जाएगी श्रीलाल शुक्ल की। किसकी? श्रीलाल शुक्ल की। समय पूछा जाएगा अंगद के पांव का क्या है? उन्नीस सौ अट्ठावन इसका समय होगा। फिर देखिए यहाँ से वहाँ उन्नीस सौ सत्तर, मेरी श्रेष्ठ व्यंग्य रचनाएं उन्नीस सौ उनासी, कुछ जमीन पर कुछ हवा में उन्नीस सौ तैंतीस, आओ बैठे तो कुछ देर उन्नीस सौ पचानवे, अगली शताब्दी का शहर उन्नीस सौ छियानवे, खबरों की जुगाली दो हज़ार छः। ये सारी की सारी रचनाएं श्रीलाल शुक्ल की होंगी। और किस विधा पर लिखी गई हैं? निबंध विधा पर ये रचनाएं हैं या फिर निबंध संग्रह ये होंगे। ये विधाएं याद रखनी है, पूछी जाती हैं, समय भी याद रखना है। बाकी अन्य जो रचनाएं बताई हैं उनको भी आपने याद रखना है। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर बाईस, इसमें क्या पूछा गया है? जय वर्धमान, जय वर्धमान ये किसकी रचना है? नाटक किसका है ये? तो जो जय वर्धमान है ये होगा आपका डॉक्टर रामकुमार वर्मा के द्वारा लिखा गया नाटक। जैसे कि आप लोग जानते ही होंगे कि जो डॉक्टर रामकुमार वर्मा है ये आलोचनात्मक तौर पर लिखे गए ग्रंथों के लिए जाने जाते हैं, परंतु इन्होंने कई काव्य संग्रह और नाटक भी लिखे हैं। अगर नाटक की हम बात करें तो कौमुदी महोत्सव, विजय पर्व, नाना फडणवीस, अशोक का शोक, अग्निशिक्षा, अग्निशिखा, संत तुलसीदास, जय वर्धमान, स्वयंवरा इत्यादि नाटक लिखे थे। अगला प्रश्न है यहाँ पर तेईस, इसमें क्या पूछा गया है? चक्कर क्लब, इसके रचनाकार कौन है? तो चार विकल्प दिए गए हैं, जो सही होगा तो वो होगा यशपाल। यशपाल जी के द्वारा चक्कर क्लब नामक निबंध संग्रह लिखा गया है, ये ध्यान रखना है। फिर देखिए जो इनके बाकी के निबंध संग्रह हैं तो वो हैं न्याय का संघर्ष, राज्य की कथा, चक्कर क्लब, देखा सोचा समझा, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। बात बात में बात, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। गांधीवाद की शव परीक्षा, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये भी ध्यान रखना है आपने कि किसके द्वारा लिखे गए हैं। ये सारे के सारे यशपाल जी के द्वारा लिखे गए निबंध संग्रह हैं।
फिर जो अगला प्रश्न है चौबीस, काव्य हेतुओं में व्युत्पत्ति का सही अर्थ क्या है? पहले तो ध्यान रखना है कि जो काव्य, जो व्युत्पत्ति है किसमें आती है? काव्य हेतु में आती है। फिर जो यहाँ पर है इसका सही अर्थ क्या होगा? तो ये होगा आपका शब्द ज्ञान। क्या होगा? शब्द ज्ञान, जो काव्यशास्त्र से संबंधित ये प्रश्न पूछा गया है आपकी परीक्षा में। फिर देखिए, काव्य हेतुओं में मुख्यतः तीन प्रकार के अर्थ माने जाते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। अगर बात की जाए कौन कौन से, पहली तो हो गई प्रतिभा, पहली प्रतिभा। दूसरी कौन सी है? व्युत्पत्ति, व्युत्पत्ति। और तीसरी कौन है? तो ये अभ्यास हो जाएगा, अभ्यास। ये तीन होंगे, इनका ध्यान रखना है। इसके पश्चात अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, इसमें क्या पूछा गया है? काव्य गुणों के प्रतिष्ठापक आचार्य कौन हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो काव्य गुणों के प्रतिष्ठापक आचार्य माने जाते हैं तो ये आपके बामन माने जाते हैं। सी सही विकल्प हो जाएगा। ये भी देखिए आगे तथ्य ये भी दिया गया है कि बामन ने गुणों को दो भागों में विभाजित किया। एक तो है शब्द गुण, दूसरा है अर्थ गुण। बामन ने गुणों की संख्या कितनी मानी? गुणों की संख्या मानी इन्होंने बीस। और भरत मुनि ने गुणों की संख्या कितनी मानी? भरत मुनि ने दस मानी थी, ये भी ध्यान रखना है। फिर और तथ्य हैं, जो भामह हो गए, मम्मट हो गए, आनंदवर्धन हो गए, इन्होंने गुणों की संख्या कितनी मानी? तो इनके द्वारा तीन मानी गई थी और अब भी तीन ही मानी जाती है। कौन कौन से गुण है तीन? एक तो हो गया प्रसाद गुण, दूसरा माधुर्य और तीसरा हो गया ओज। ये तीन गुण महत्वपूर्ण है, परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आज का ये हमारा लेक्चर था। वैसे तो ज़्यादा लंबा नहीं खींचा, परंतु कुछ तथ्य आपको अलग से बताए हैं जिस कारण ये लंबा हो गया लेक्चर। बाकी वीडियो को समाप्त करने से पहले फिर से आपको ये जो हमारा कोर्स है इसके बारे में जानकारी दे देता हूँ। जो भी एडमिशन लेना चाहता है तो लास्ट तिथि की इंतज़ार मत करिएगा, समय रहते कोर्स में एनरोल हो जाइएगा, क्योंकि परीक्षा के लिए कम ही समय अवशेष रह गया है। तो जल्द रहे, जल्दी से जल्दी आप इसमें एनरोल होते हैं तो आपको लेक्चर मिलना शुरू हो जाते हैं। अगर अंत में जुड़ते हैं तो आपको उतना समय लग जाता है अपने सिलेबस को कवर करने के लिए। अगर जल्दी जुड़ोगे तो जल्दी से आपको लेक्चर मिलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। अगर कोई क्वेरी है तो ये व्हाट्सएप नंबर पे आप संपर्क कर सकते हो। तिथि का भी ध्यान रखिएगा, इस टाइम आपको डिस्काउंट मिल रहा है। तो चलिए अब यहाँ पर वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप वीडियो के अंत तक बने रहिए, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।